तो बहुत दिन हो गया है, स्कूल में क्लास नहीं हो रहा है, तो आज मैं क्लास टू के लिए एक कविता लेक्या आया हूँ, तो उसको पढ़ने से पहले चलिए कुछ बाते कर लेते हैं, तो क्या आप लोग तो बीज बीच में 20 और 30 की आते हैं तो जब आते रहते हो तो गारी में जब आते हो तुट उससका में पंपे gentree, जाती है एक चोड़ा आता है गारी रुख जाती है सब गारी रुख जाते हैं फिर कुछ देर रुके रहते हैं फिर एक हडा बत्ती जलता है फिर हम लोग फिर गारी चलाने लग जाते हैं तो क्या था वो पता है वो जो बत्ती जलता था लाल पीला और हडा याद आया देखो अभी चित्र दिखाता हूँ उससे याद जरूर आ जाएगा ये देखो अब तो समझ गया होंगे ये क्या है traffic lights और ये traffic lights क्या करता है पूरा traffic जितना गाड़ी है सब को नियंत्रन करता है चलो इसके उपड़ी आज हम लोग एक कवीटा पढ़ते हैं तो यह है lesson number 3 Let's recite नाम है Traffic Lights Red says stop Green says go Wait and watch before you go और एक बार पढ़ लेंगे Red says stop Green says go Wait and watch before you go इसका मतलब हुआ Red Red का मतलब हुआ लाल S-A-Y-S says से इसका मतलब हुआ बोल रहा है Stop S-T-O-P stop मतलब रुख जाओ Red says stop Red क्या बोल रहा है? रुख जाओ G-R-E-E-N Green Green मतलब हरा रंग S-A-Y-S says मतलब फिर बोलना है G-O-Go Go मतलब आगे बढ़ो चलो तो Green says go Green बोल रहा है आगे बढ़ो W-A-I-T weight Weight मतलब थोरा रुखो A-N-D end मतलब और W-A-T-C-H watch यहाँ पर watch का मतलब है देखो Wait and watch थोरा रुखो और अपने चारो तरफ देखो B-E-F-O-R-E Before Y-O-U-U Go Before मतलब तुम लोग रुखो देखो फिर आगे बढ़ो ठीक है और एक बार पढ़ लेते हैं Red says stop Green says go Wait and watch Before you go तो यह traffic rules हम लोग को हमेशा मान के चलना चाहिए जब लाल बत्ती जलेगा तो हम लोग को रुख जाना चाहिए Green जब जलेगा तो चारो तरफ आगे पीछे देखके फिर जब रस्ता खाली हो तब लोग को आगे बढ़ना चाहिए तो यह poem आप लोग सीखोगे पढ़ना और एक पेज लिखके मेरे WhatsApp में भेजोगे तो आशा करता हूँ यह आप लोग को समझ में आ गया होगा So, Thank You